नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग मुझे सपोर्ट करते हो। तो चलिए चलते हैं कल के लिए, कल कौन से लेवल पर हम ट्रेड कर सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा, वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करेंगे और उसके साथ साथ देखेंगे कल हमने कौन से लेवल दिए थे और आपने कैसे उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड किया, वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए, इन फ्यूचर में कोई भी आपके लिए वीडियो में अपलोड करूँ तुरंत आपको पता चले और आप लोग उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड करके पैसा कमा सको। गाइस एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से आखिर तक देखिए। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, पंद्रह चौदह पंद्रह मिनट का वीडियो, सोलह मिनट का वीडियो होता है। मैं कोशिश करता हूँ आपको जितना इजी हो सकता है उतना ज़्यादा इजी करने के लिए, क्योंकि आप लोग समझ जाओ, समझने के बाद आप लोग मार्केट में सही तरीके से ट्रेड करो और आपको इजी हो जाए, इसीलिए मैं आप लोग को वर्ड फाइल में कुछ लेवल्स नोट डाउन करके लेके आता हूँ, सो that आप लोग उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड करके, उन लेवल्स नोट करके, उन लेवल्स के हिसाब से आप लोग मार्केट में काम कर सको। तो चलिए हम लोग डायरेक्टली चलते हैं लेवल्स के ऊपर और कल हमने क्या लेवल दिया था, आज मार्केट में वो लेवल्स में कैसे मार्केट ट्रेड हुआ और कल कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो, ये सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। और अगर अभी तक किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और सपोर्ट करिए। आप लोग के लिए ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस में बना के आपके लिए ज़रूर लेके आऊँ। चलिए हम लोग पहले चलते हैं TataMotors. TataMotors का लेवल्स हमने क्या बताया था, देखिए 448.50 पैसा के नीचे आप सेल कर सकते हो, 453.80 पैसा के ऊपर आप लोग बाई कर सकते हो। और आज शायद मैंने 450 के ऊपर, शायद 450 में मैंने बाई करवाया था, 54 तक मैंने टारगेट दिया था, बट अनफॉर्चुनेटली हमें उसको कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करना पड़ा क्योंकि वो 151.80 पैसा 70 पैसा जाके नीचे आया, इतना बड़ा मूव मूव नहीं किया तो हमने उसको एग्जिट किया। बट हमने निफ्टी में कुछ अच्छा खासा पैसा वहाँ पर हमने कमाया और जितने भी पेड, जितने भी मेरे बैंक निफ्टी के क्लाइंट्स हैं उनको मैंने कुछ बैंक निफ्टी का कॉल मैंने दिया था दो बार, तो वहाँ पर भी अच्छा खासा कमाया हुआ है। तो अभी चलते हैं, देखेंगे कल कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो, कौन से लेवल आपको बाई करने के लिए सही रहेंगे, सेल करने के लिए सही रहेंगे, बहुत सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। बट एक चीज़ आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि ध्यान से आप लोग को मैं जो लेवल्स देने जा रहा हूँ वो लेवल्स को नोट करके ही आप लोग ट्रेड करिएगा। चलिए <clears throat> TataMotors के सपोर्ट रेजिस्टेंस देख लेते हैं अभी। TataMotors अगर 448.15 पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 444.45 पैसा, 441.20 पैसा। याद रखिए 448.15 पैसा के नीचे आप उसको सेल कर सकते हो।
Four forty four forty five पैसा, फोर फोर्टी वन ट्वेंटी पैसा। रेजिस्टेंस रहेगा फोर फिफ्टी वन एटी फाइव पैसा। जैसे ही four fifty one eighty five पैसे के ऊपर सस्टेन करने लगता है आप लोग बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा फोर फिफ्टी थ्री एटी पैसा और उसके ऊपर भी चलता है फोर फिफ्टी एट नाइन्टी पैसा। उसके साथ साथ अगर फोर फिफ्टी एट नाइन्टी पैसा के ऊपर चलने लगता है आप लोग उसको बाय कर सकते हो, फोर सिक्सटी टू सेवेंटी पैसा तक में टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस मैंने जो भी सारे लेवल्स थे मैंने आपको दे दिया हूँ। काइंडली आप लोग के लेवल्स नोट करें या फिर अगर पॉसिबल है तो स्क्रीनशॉट लेके रखिए सो that आपको मार्केट में काम करने में ईजी हो। क्योंकि मैं अभी भी आपको बता देना चाहता हूँ कि अभी भी यहाँ पर एक ब्रेकआउट का लेवल पे खड़ा है मार्केट, क्योंकि ये जो ये एक जो एक लेवल है ये एक ब्रेकआउट लेवल है। हो सकता है आपको यहाँ पर एक अच्छा सा ब्रेकआउट दे दे और इसके ऊपर एक बड़ा मोमेंटम आपको देखने को मिले। तो हम लोग इसको वेट करते हैं कि कौन से लेवल पर ट्रेड होता है। मैंने आपको सारे लेवल्स बता दिया, ध्यान से आप लोग ये लेवल्स नोट करके ट्रेड करिएगा। और एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, किसी को भी अगर Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मैंने दे दिया हूँ, चेक कर लीजिए और आप लोग चाहो तो उन लेवल्स के ऊपर ज्वाइन कर सकते हो। और अगर किसी को भी पेड सर्विस में ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे एक व्हाट्सएप नंबर मैंने दे दिया हूँ, चेक करके आप लोग वहाँ पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हो पेड सर्विस के लिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा डीएलएफ। डीएलएफ के ऊपर देखेंगे डीएलएफ का लेवल्स क्या है। और देखिए डीएलएफ में हमने एक चीज़ यहाँ पर Analysis किया था, अगर आप लोग को याद होगा तो हम लोग एक बार लेवल्स के ऊपर चलते हैं। डीएलएफ का क्या लेवल्स मैंने बताया था, थ्री फिफ्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसा के नीचे अगर चलता है सेल कर सकते हो। टारगेट कहाँ तक था, फोर्टी टू तक, फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन एटी और फोर्टी टू यहाँ तक टारगेट था। रेजिस्टेंस three fifty three eighty five पैसा, जैसे उसके ऊपर चलेगा थ्री फिफ्टी सेवन फिफ्टी पैसा और थ्री सिक्सटी वन टेन पैसा, और उसके ऊपर थ्री सिक्सटी फोर ट्वेंटी पैसा तक का भी लेवल आपको मैंने बताया था। अगर सही तरीके से आपने देखा होगा मार्केट आज ओपन किया फिफ्टी टू ट्वेंटी फाइव पैसा में और फिफ्टी वन एटी पैसा के आसपास उसने लो लगाया और वहां से सिक्सटी वन फोर्टी पैसा का एक हाई लगाया, यानी कि हमारा जो हाईएस्ट टारगेट था वो हाईएस्ट टारगेट यहाँ पर अचीव हुआ है। तो इसीलिए आपको मैं हर वक्त बोलता हूँ कि अगर आप प्रॉपरली लेवल्स के ऊपर काम करते हो, अगर आपको लेवल्स के ऊपर काम करना आता है, अगर ये मैथमेटिक्स आपको समझना है तो आपको क्लासेस में बैठना पड़ेगा। बगैर क्लासेस ज्वाइन करे आप ये सारा मैथमेटिक्स आपको एक्यूरेटली आप लोग ये एनालिसिस नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपको नॉर्मल छोटा मोटा एनालिसिस करना है, अगर थोड़ा sixty percent, fifty percent, seventy percent अगर थोड़ा अचीव होता हुआ एनालिसिस आपको सीखना है तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सिखाऊंगा। नेक्स्ट इन कमिंग डेज आपको मैं सिखाने की कोशिश करूंगा।
हो सकता है मैं एक आपको एजुकेशनल वीडियोस बना के आपको मैं पोस्ट करूं, तो आप लोग मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, आप लोग को वहां पर सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं लेवल्स के ऊपर और कल आप कौन से लेवल पर उसको ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा वो भी यहाँ पर देख लेंगे। सपोर्ट रहेगा 356.60 पैसा। अगर डीएलएफ 356.60 पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 351.80 पैसा, 349.50 15 पैसा। याद रखिए 356.60 पैसा के नीचे आप उसको सेल कर सकते हो। रेजिस्टेंस रहेगा 361.40 पैसा, जो आज का डे हाई, जैसे डे हाई के ऊपर सस्टेन करता है 364.55 पैसा, 368.25 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। अगर जरूरत पड़ता है तो 372-73 के आसपास और एक टारगेट है यहाँ पर, मैं आपको वर्बली बता दे रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पर राइटिंग पे नहीं बता रहा हूँ, आप उसको नोट करके रखिए, इन फ्यूचर आपको ये लेवल्स भी अचीव होते हुए देखने को मिलेगा। याद रखिए 361.40 पैसा के ऊपर सस्टेन करने पर आप उसको बाई कर सकते हो। चलिए जो भी लेवल्स है आपके स्क्रीन के ऊपर मैं दिखा दे रहा हूं, आप लोग काइंडली ये लेवल्स नोट करिए या फिर स्क्रीनशॉट लेके रखिए, आप लोग को जैसे इजी हो। <clears throat> चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा Ashok Leyland. और गाइस किसी अगर आप लोग चाहते हो तो निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर लेवल्स देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को विजिट करिए, मैं वहां पर हर वक्त इस वीडियो के बाद मैं पोस्ट करता हूं, या फिर आप देखिए यहाँ पर आई बटन में आपको उस वीडियो का लिंक आपको शो कर रहा होगा, आप लोग उसको क्लिक करके निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स भी आप लोग वहां पर जाके चेक करके देख सकते हो। चलिए Ashok Leyland के लेवल्स डिस्कस करने से पहले आप सभी को मैं निवेदन करना चाहता हूं, अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्त, आप लोग को मैं अभी भी निवेदन करना चाहता हूं, आप लोग को मैं अपने दिल से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं कोशिश करता हूं आप लोग को हर वक्त एक अच्छा कंटेंट देने के लिए, अच्छा आपको रिजल्ट देने के लिए, आप लोग को जैसे हेल्प हो इसी तरह आप लोग के लिए मैं कोशिश करता हूं। अगर आपको ये मेरा वीडियो बनाने का फॉर्मेट अच्छा लगता है, ये प्रोसेस आपको अच्छा लगता है, अगर आपको ईजी लगता है ट्रेड करने में, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते करते वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए <clears throat> Ashok Leyland के लेवल्स हम लोग देख लेते हैं। हमने लेवल्स दिए थे बट उसके ऊपर हम लोग इतना डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमारे लिए कल के लिए इम्पोर्टेंट है, आज क्या हुआ वो इम्पोर्टेंट नहीं है। ठीक है, जो ये लेवल्स मैंने आपको दिए थे तो 47 के आसपास मार्केट आया, हमारा लेवल्स अचीव हुआ। तो कल देखेंगे कल कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो। Ashok Leyland का सपोर्ट है 146, जैसे ही 146 के नीचे Ashok Leyland सस्टेन करेगा आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 144.40 पैसा, 143.30 पैसा। याद रखिए 146 के नीचे 144.40 पैसा, 143.30 पैसा, यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। रेजिस्टेंस रहेगा 147.30 पैसा, 147.30 पैसा के ऊपर सस्टेन करने पर बाई कर सकते हो। 149.80 पैसा और 151 यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा।
तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है उनको ध्यान से आप लोग लिख के रखिएगा, क्योंकि मैंने जो से जैसे कहा था मार्केट एग्जैक्टली वहाँ पर ऐसा ही मूव हुआ। अगर देखा जाए तो ये एक अच्छा ब्रेकआउट पैटर्न यहाँ पर बन सकता है मेरे ख्याल से। तो आप लोग को वेट करना चाहिए, लेवल्स आपको जैसे ही मिलते आप इन लेवल्स के ऊपर ट्रेड कर सकते हो। चलिए, और एक स्टॉक है, इतना अच्छा मोमेंटम नहीं हुआ ITC के ऊपर, बट अभी भी एक मोमेंटम पेंडिंग है। यहाँ पर हम लोग भारत इलेक्ट्रॉनिक पे कुछ लेवल्स डिस्कस करने के लिए मैं प्लान कर रहा था, बट वहाँ पे ऑलरेडी एक बड़ा मोमेंटम हो चुका है, तो मुझे वहाँ पर कुछ ट्रेड नहीं मिला। हो सकता है आप लोग वो लेवल्स देखने के बाद वहाँ पर कन्फ्यूजन आपको क्रिएट हो जाए, इसीलिए मैं आपको वो लेवल्स नहीं दिया। ITC के ऊपर देखते हैं डायरेक्टली ITC का लेवल्स क्या होना चाहिए। देखिए 96, 97, 95 का लेवल का काफ़ी बार रीटेस्ट हो रहा है बार बार। तो मैं आपको एक ही चीज़ सजेस्ट करना चाहता हूँ, ITC में 290, 270 पैसा के नीचे अगर आपको ये ट्रेड होते हुए देखने को मिले, आप उसको डायरेक्टली सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 289.50 पैसा, 285.75 पैसा। याद रखिए 290, 270 पैसा के नीचे आप उसको सेल कर सकते हो, 289.50 पैसा, 285.75 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। रेजिस्टेंस रहेगा 296.95 पैसा। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। 300, 303, 306.50 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। 296.95 पैसा के ऊपर बाई कर सकते हो, 300, 303 और 306.50 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। तो जो भी आपको मैं बार-बार बोलता हूँ कि गाइज ये चीज़ को आप फॉलो ज़रूर करिएगा, क्योंकि बगैर लेवल्स आप लोग मार्केट में कभी भी ट्रेड करते हो तो काफ़ी बड़ा नुकसान होने का चांसेस होता है। क्योंकि यहाँ पर आपको ट्रेड करने के लिए एक ही चीज़ की ज़रूरत है, वो है सपोर्ट रेजिस्टेंस। देखिए यहाँ पर एक ऐसा पैटर्न में है, अगर ये ब्रेक करता है 96, 97 के ऊपर सस्टेन करता है तो बहुत बड़ा मोमेंटम आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट नीचे आने के लिए अभी रेडी नहीं हो रहा है, तो ये एक ही हायर लेवल पर अभी होल्ड हो रहा है। तो इन लेवल्स पर अगर आप लोग उसको ट्रेड करते हो तो आपको वेट करते हो, अगर लेवल्स मिल जाते हैं तो काफ़ी अच्छा ट्रेड आपको मिल सकता है, तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी आपको यहाँ पर मिलेगा। चलिए नेक्स्ट एंड फाइनल स्टॉक्स पे चलते हैं। काफ़ी अच्छा मोमेंटम उसमें भी हुआ है आज शायद। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा State Bank of India. State Bank of India का लेवल्स हम लोग अभी थोड़ा देखते हैं।
देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेवल्स हमने क्या बताया था आपको, अगर आपने सही तरीके से वीडियो देखा होगा वो लेवल्स अचीव हुआ, अगर आपने देखा होगा तो ये लेवल्स आपको अचीव होते हुए देखने को मिला होगा। आज 486.80 पैसा के नीचे सेल करना है, टारगेट 78.40 पैसा, रेजिस्टेंस 491.50 पैसा के ऊपर 500, 505 यहाँ तक रहेगा। बट अगर देखा जाए तो करीबन 96 के ऊपर 98, 99 के आसपास एक बड़ा टारगेट आपको देखने को मिला है। 98.50 पे, 98.55 पैसा के आसपास एक हाई लगाया हुआ है यहाँ पर। तो अभी चलते हैं, देखेंगे कि कल के लिए हमने जो एनालिसिस किया हुआ है लेवल से वो क्या है। आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का सपोर्ट नोट कर लीजिएगा 493.25 पैसा। अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 493.25 पैसे के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 488, 484.40 पैसा यहाँ तक। 495, 498.55 पैसा का रेजिस्टेंस है। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करने लगता है आप उसको बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा 503.50 पैसा, 507.90 पैसा। याद रखिए 493.25 पैसा का सपोर्ट है, उसके नीचे चलते चलता है सेल करिए। 498.55 पैसा रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो 503.50 पैसा, 507.90 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। आई होप आपको लेवल्स मिला होगा। आपको वीडियो अगर अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जितने लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से मैं दोबारा निवेदन करना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर प्रेस करके ऑन ज़रूर करिएगा। और किसी को भी अगर Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो। अगर पेड सर्विस में ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप लोग चाहो तो वहाँ पर मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हो। आप आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।